आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिसकस करेंगे प्रोसेस अनिलिंग के बारे में जो एक heat treatment प्रोसेस है और अनिलिंग प्रोसेस का एक टाइप है जिसे हम सब critical अनिलिंग के नाम से भी जानते हैं और अनिलिंग प्रोसेस में ये एक simplest form है और इस प्रोसेस का प्रियोग हम cold worked metal की ductility को restore करने या फिर increase करने के लिए करते हैं या फिर उस material को soft बनाने के लिए इस process का इस्तेमाल किया जाता है इसके अत्रिक्त इस process का प्रयोग हम material की structure में minor changes करके उसकी internal stresses हैं और hardness को भी कम किया जाता है क्योंकि cold working के दोरान material के जो steel grain होते हैं वो distort हो जाते हैं और उनको वापिस normal state में लाने के लिए हम इस process को करते हैं और एक प्रकार से कह सकते हैं recrystallization किया जाता है अब बात करते हैं कि इस process को कैसे किया जाता है जैसा कि हमें पता है कि जो annealing process है इसका basic step यह रहता है कि हम material को heat करते हैं एक particular temperature पर उसको फिर hold किया जाता है कुछ time period के लिए और उसके बाद उसकी cooling की जाती है अब बात करते हैं कि जो low carbon steel या फिर hypo eutectoid steel अब hypo eutectoid steel वो होते हैं जिसमें carbon percentage 0.83% से कम होती है अगर आप इस diagram को देखें 0.83% तक जो carbon होती है वो hypo eutectoid steel कहलाते हैं अगर 0.83 से 2.14% तक carbon है तो वो hypo eutectoid steel कहलाते हैं अब बात करते हैं कि जो steel wire या जो seat product होते हैं वो एक प्रकार से जो material है उनको गरम किया जाता है और गरम करने के लिए एक temperature range रखी जाती है कि जो material जिसे हमें process annealing से गुजारना है उसे हम lower critical temperature से थोड़ा सा नीचे उसको गरम किया जाता है क्योंकि जो steel होता है उसको lower critical temperature अगर हम बात करें वो 720 degree Celsius होता है और इसे हम A1 के दुआरा दरसाया जाता है और lower critical temperature लाइन ये वाली जो लाइन आपको नजर आ रही है अब इस लाइन से थोड़ा सा नीचे जो temperature range है उस पर इस particular material को गरम किया जाएगा और वो जो range रहती है वो 550 degree Celsius से 700 degree Celsius के बीच में रहेगी वो डिपेंड करेगा कि material में carbon content कितना है तो इस particular temperature पर steel को गरम किया जाता है और उस suitable जो temperature select किया गया है उस पर उस temperature पर material को hold किया जाएगा hold करने के बाद slow cooling की जाएगी steel की air में slow cooling इसलिए करते हैं ताकि जो metal या जो steel है जिसे हम अपनी आवसकता अंसार soft बना सके और further उसको cold working operation के लिए यूज किया जा सके क्योंकि इस material को फिर से यूज किया जाएगा deep drawing operation में wire drawing operation में फिर से इसको यूज कर सकते हैं अगर हम बात करें process annealing के दोरान जो material होता है उसमें phase change नहीं होता क्योंकि ये जो hypo detectoid steel है अगर हम देखें जो lower critical temperature line से नेचे का जो portion है उसमें ferrite और pearlite होते हैं और जो distorted ferrite होता है structure में उसका फिर से partial recrystallization किया जाता है तो एक प्रकार से इस process में phase change नहीं होता जैसा कि full annealing में होता था दूसरी बात कि जो process annealing होती है उस दोरान जो material या जो steel है उसको soft बनाया जाता है उसकी ductility को increase किया जाता है और इसका main काम ये भी रहता है कि हमें steel की जो machinability है उसको भी improve करना होता है तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ discuss की process annealing जो एक heat treatment process है annealing process का एक type है और जिसे हम सब critical annealing के नाम से भी जानते हैं अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको like कर सकते हैं, share कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ, students के साथ और चैनल को subscribe करना ना भूलें, जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद आपका दिन सुब रहे झौले हो आपका लोगा आपका दोस्तों के लिए एक हैं, जल्दी हैं झाल झाल